बॉलिवुट फिल्म इंडेस्ट्री के पाँच सबसे महंगे सुपरिश्टार्स नमबर पाँच रितिक रोसन रितिक रोसन के डान्स, बोडी और एक्षन के दिवाने तो हर कोई है ये भी कहने वाली बात है सीधे मुद्धे पे आते हैं रितिक रोसन एक फिल्म को करने के लिए पच्चास करोड से पच्पन करोड रुपे का फीस लेते हैं जी हाँ, रितिक रोसन का पर मुवी फीस पच्चास करोड से पच्पन करोड रुपे है लेकिन आप सबों को बदा दूँ कि रितिक रोशन अपने आने वाली फिल्म फाइटर के लिए 70 करूर रुपे का फीस चार्ज किये हैं नमबर चार साहरुक खान साहरुक खान फिलाल अपने पठान फिल्म से बहुत ही जायदा बहबाही लूटे हैं और साहरुक खान अपने पठान मुवी के अपार सफलता के बाद उन्होंने अपने पर मुवी फीस में बढ़ोतरी की है पहले साहरुक खान एक फिल्म को करने के लिए 60 करूर रुपे का फीस लेते थे लेकिन अब साहरुक खान एक फिल्म को करने के लिए 70 करूर रुपे का फीस लेंगे जी हाँ साहरुक खान का पर मुवी फीस 70 करूर रुपे है नमबर तीन अजय देवगन अजय देवगन भले ही Runway 34, Thank God, भोज और भोला जैसी फ्लॉप फिल्में लगातार दियो लेकिन उनके इस्टाडम और उनके फीस में कोई भी कमी देखने को नहीं मिला है अजय देवगन अभी भी एक फिल्म को करने के लिए 70 से 80 करूर रुपे का फीस लेते हैं जी हाँ अजय देवगन का पर मुवी फीस 70 से 80 करूर रुपे है नमबर दो सलमान खान सलमान खान का समय अभी बहुत ही बुरा चल रहा है उनकी फिल्मे लगातार फ्लॉप नहीं डिसास्टर हो रही है लेकिन सलमान खान नाम नहीं ब्रांड है और सलमान खान अभी भी 70 से 75 करूर रुपे का फीस लेते हैं एक फिल्म को करने के लिए अक्षे कुमार का भी अभी फिल्हाल समय ठीक नहीं चल रहा है पूरा का पूरा फ्लॉप इस्टार बन बैठे हैं जिसके चलते अक्षे कुमार के पर मुवी फीस में बहुत ही जाइदा गिरावट देखने को मिला अक्षे कुमार जहां 130 करोड रुपे से 135 करोड रुपे का फीस चार्ज करते थे लेते थे एक फिल्म को करने के लिए वहीं अब अक्षे कुमार 80 करोड रुपे पर मुवी फीस पे आ गई है उसके बाद भी अक्षे कुमार बॉलीवुड के सबसे महांगी सुपरिश्टार है वैसे आप सब किनके जवरा फैन है कमेंड बॉक्स में जव लिखेगा और यदि आप सबां को ये वीडियो पसंद आई हो तो बिलीज वीडियो को लाइक करें वीडियो को अपने दोस्तो के साथ सेयर जोड़ करें और हाँ चिनल को सबस्क्राइब करना और साथ ही चिनल की विलेगन को प्रेस करना ना भूलें थैंक्स मिलते हैं एक और ने वीडियो लेकर तक तक के लिए गुड़ विसेस पूर गुड़ लाख